अभी तक हमने पढ़ा था इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के बारे में पढ़ा था, और जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर पढ़ा था हमने, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर हमने कहा था कि जो चार्ज था वो हमारे पास क्या था कि भाई इट इज़ एट रेस्ट। लेकिन अब हम पढ़ेंगे करंट इलेक्ट्रिसिटी, और करंट इलेक्ट्रिसिटी के अंदर हम कहेंगे कि चार्ज है वो हमारे पास किसमें होगा, मोशन में होगा। तो ये कहता है कि भाई करंट इलेक्ट्रिसिटी है हमारे पास वो ब्रांच है फिजिक्स की in which we study about the charge are in motion. अब हमारे पास आता है भाई इलेक्ट्रिक करंट है वो हमारे पास क्या होता है कि भाई what do you mean by electric current. जैसे अगर हम इलेक्ट्रिक करंट की बात करते हैं तो rate of flow of charge होता है, और rate of flow of charge होता है तो मैं इसको कह सकता हूँ कि भाई चार्ज अपॉन टाइम, इसको हमने नाम दे दिया कि भाई रेट ऑफ फ्लो का नाम दे दिया। अब हम यूँ कहते हैं कि जो रेट ऑफ फ्लो है ना, इट इज इम्पोर्टेंट। अगर मैं यूँ कह दूँ कि ये मेरे पास कोई भी एक बॉडी है, इस बॉडी में से दो कूलाम चार्ज है वो पास किया हमने, लेकिन ये कहता है कि जो दो कूलाम चार्ज है वो थ्री आवर्स के अंदर पास हुआ। इसका मतलब ये हो गया कि चार्ज दो बटे में three hours, three into three six six double zero ampere के बराबर हो गया, जो हमारे पास क्या होगा कि भाई बहुत बहुत स्मॉल होगा। मतलब ये हो गया कि इस बॉडी को महसूस ही नहीं होगा। बट ये कहता है कि अगर ये दूसरी मैंने बॉडी ले ली, इसमें से भी मैंने दो कूलाम चार्ज है वो फ्लो करवाया है, बट मैंने कह दिया है कि भाई जो दो कूलाम चार्ज था वो zero point zero one second में पास करवा दिया। यहाँ पे जो हमारे पास टाइम है वो कितना है, zero point zero one second, that is मैं कहूँगा कि two upon zero point zero one. और यहाँ से हमने कह दिया कि भाई ये जो करंट आया वो किसके बराबर आ गया आपके पास, two hundred rupees, two hundred ampere के बराबर आ गया। दैट इज हम कहेंगे कि बहुत बहुत ज़्यादा है, और बहुत ज़्यादा है तो इस बॉडी को क्या होगा आपके पास, फील होगा, फीलिंग आएगी। इसका मतलब ये हो गया कि रेट ऑफ फ्लो है वो हमारे पास it plays an important role, बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगा। आगे हमारे पास आता है कि जो इलेक्ट्रिक करंट होता है वो मैंने बताया कि flow of charge upon time, that is हम कहेंगे कि I is equal to हमारे पास क्यू अपॉन टी के बराबर आ गया। अगर मैं एवरेज करंट की बात करूं तो average current is equal to flow of charge upon time taken, this is the average current. और ये कहता है कि भाई अगर हमारे पास टाइम है वो बहुत स्मॉल है, और मैं यूँ कह दूँ कि अगर हमारे पास डेल्टा टी है, it will tends to zero, then हम कहेंगे कि I is equal to limit delta T tends to zero delta Q upon delta T. और ये कहता है कि ये जो करंट बनेगा वो हमारे पास इंस्टेंटेनियस करंट बन जाएगा। This current is known as the instantaneous टेंटेनियस current. इस करंट का जो नाम आया वो हमारे पास इंस्टेंटेनियस करंट आ गया। एक बार हम यूनिट पे चर्चा करते हैं। देखो यहाँ पे करंट is equal to क्या होता है, हमने चार्ज अपॉन टाइम, और चार्ज की यूनिट आप लोगों ने पढ़ी थी कुलाम, और टाइम की second, coulomb per second, and coulomb per second is known as ampere. और हमने कह दिया कि it is represented by A, that is अगर हमारे पास वन एम्पियर करंट आई तो मैं कहूँगा कि वन कुलाम चार्ज फ्लो करता है, और कितने टाइम में फ्लो करता है आपके पास वन सेकेंड में हमारे पास वन कुलाम चार्ज फ्लो करता है। Then हम कहेंगे कि जो करंट फ्लोइंग रहेगा वो हमारे पास किसके बराबर रहेगा, आपके पास वन एम्पियर के बराबर आएगा। अगर यहाँ पे भाई हमारे पास करंट दे रखा हो तो चार्ज निकाल सकते हैं। देखो भाई ये कह दे कि I is equal to हमने क्या बताया D Q upon D T, और यहाँ से मैं कहूँगा कि D Q is equal to I into D T. कोई टाइम टी दे रखा हो, टी टाइम में अपने को चार्ज कैलकुलेट करना है तो Q is equal to integration of I into D T के बराबर आएगा, and we can calculate the charge. अब यहाँ पे देखो क्या कह दिया, अगर ये कोई क्वेश्चन यूँ कह दे कि भाई हमारे पास कोई क्यू चार्ज है, वो बता दे कि eight T minus three T square plus five T cube के बराबर बता दे, तब ये कह दे कि भाई हमें कैलकुलेट करना है कि current flowing through the circuit at T is equal to zero, और इस करंट को हम नाम दे सकते हैं कि भाई this is known as the initial current. Initial current calculate करना है, कब कैलकुलेट करना है कि जब टाइम है वो हमारे पास क्या है, जीरो है। भाई क्या वो दे रखा, हमने पढ़ रखा है करंट कि rate of flow of charge, that is हम कहेंगे D Q upon D T is equal to D by D T of eight T minus three T square plus five T cube के बराबर होगा। यही होगा। डिफ्रेंशिएट करने पहले का डिफ्रेंशिएशन माइनस दूसरे का डिफ्रेंशिएशन प्लस तीसरे का डिफ्रेंशिएशन।
और मैं यहाँ से कह दूँगा कि I is equal to D by D T of eight t minus D by D T of three t square plus D by D T of five t cube के बराबर होगा। एट कॉन्स्टेंट बाहर आ गया, टी का टी के रिस्पेक्ट में वन माइनस थ्री कॉन्स्टेंट बाहर आ गया, टी स्क्वायर का आया टू टी प्लस फाइव बाहर आ गया, टी क्यूब का आया आपके पास थ्री टी स्क्वायर के बराबर आ गया, और आई की वैल्यू आ गई हमारे पास eight minus six t plus fifteen t square के बराबर आ गया। जब ये कहता है कि इंस्टेंटेनियस करंट, इंस्टेंटेनियस करंट का मतलब ये हो गया कि time t is equal to zero put कर लो, जीरो पुट करो eight minus zero plus zero, that is हमने कह दिया कि उस वायर में से जो करंट फ्लो रहेगा, इंस्टेंटेनियस करंट रहेगा, वो एट टी के बराबर होगा। अगर इसी क्वेश्चन में यूँ कह दे कि also calculate the time at which current is maximum, current है वो हमारे पास मैक्सिमम होगा। अब हम बात करते हैं मैक्सिमम मिनिमा की, और मैं यूँ कह दूँ कि भाई करंट ये कह रहा है कि भाई करंट is maximum, आई है ये मैक्सिमम होगा, और करंट मैक्सिमम जब होगा जब हमारे पास D I upon D T variable के साथ इसका हमारे पास डिफरेंशिएशन है वो जीरो के बराबर होगा। तो यहाँ हमने बताई कि I is equal to eight minus six t plus fifteen t square, eight minus six t plus fifteen t square, और हमें करंट मैक्सिमम चाहिए तो अगेन इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, D I upon D T is equal to D by D T of eight minus six t plus fifteen t square, और ये आया हमारे पास आठ कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट का डिफ्रेंशिएशन है जीरो माइनस सिक्स टी का टी के रिस्पेक्ट में one plus fifteen into t square का कितना होगा आपके पास टू टी, और ये आया हमारे पास minus six plus thirty t के बराबर आया D I upon D T. और जब ये कहता है कि करंट हमें क्या शो करना है मैक्सिमम, इसका मतलब इसका डिफरेंशिएशन किसके बराबर होना चाहिए जीरो के बराबर, तो minus six plus thirty t is equal to zero और six is equal to thirty t और टी इज इक्वल टू कितना आया वन अपॉन फाइव सेकेंड के बराबर आ गया। This is the time at which current will be maximum. अगर यहीं पे यूँ कह दे कि भाई also calculate the maximum value of current, भाई जब टाइम मैक्सिमम हो गया तो ये वाला करंट हमारे पास होगा वो भी हमारे पास क्या रहेगा, मैक्सिमम। तो यहाँ पे आई की वैल्यू पुट कर दो, I maximum is equal to, I maximum is equal to हमारे पास आया eight minus six into T की value one by five plus fifteen into T का स्क्वायर वन अपॉन फाइव का square one upon twenty five, five three jar five five jar, और ये आया eight minus six upon five plus three upon five. भाई इसमें ऐड करोगे तो माइनस थ्री अपॉन फाइव बच गया, eight minus three upon five और फाइव एलसीएम ले लो, forty minus three upon five is equal to thirty seven upon five ampere के बराबर होगा। ये कहता है कि जब हमारे पास टाइम इसके बराबर होगा तो जो मैक्सिमम करंट होगा वो thirty seven upon five ampere के बराबर आएगा। ये तो मैक्सिमम करंट आ गया। आगे कहता है कि अगर यूँ कह दें कि भाई हमारे पास कोई भी एक वायर है, वायर में से करंट इस टाइप का कहते हैं कि current flowing through the wire है वो टू टी प्लस फोर के बराबर है। Then ये कहता है कि भाई हमें कैलकुलेट करना है charge flowing between the time two second to six second या zero to two second, zero to five second, five to fifteen second and so on. भाई हमें क्या कैलकुलेट करना है, चार्ज कैलकुलेट करना है। करंट का फॉर्मूला पढ़ा था I is equal to D Q upon D T, और जब चार्ज कैलकुलेट करना हो तो हम कहेंगे I D T, और टोटल चार्ज कैलकुलेट करना हो तो हम कहेंगे कि उसको इंटीग्रेट करेंगे, इंटीग्रेट कर दो इसको I D T, और ये आया हमारे पास कितने टाइम की बात कर रहे हैं, टू टू सिक्स सेकेंड, तो within the limit two to six, और ये आया हमारे पास integration two to six two T plus four into D T के बराबर आया। और यहाँ से हमने कह दिया कि भाई Q is equal to integration over two to six two T D T plus integration over two to six four D T, two constant है ये तो बाहर आ गया, और टी का कितना आएगा टी स्क्वायर अपॉन टू, और इसकी लिमिट हमारे पास जाएंगी इंटीग्रेशन की जीरो टू से सिक्स प्लस फोर बाहर आ गया, डी टी का T within the limit two to six, और ये आया हमारे पास two upon two into six का square thirty six minus lower limit two का square four plus four into six minus two, और ये आया हमारे पास टू से तो टू कैंसिल आउट हो गए, thirty six minus two thirty two plus four into फोर इंटू फोर और ये आया thirty two plus sixteen is equal to forty eight coulomb के बराबर आ गया। This is the value of the charge flowing within the time from two to six second. आगे हमारे पास आता है कि भाई डायरेक्शन ऑफ करंट आता है। करंट की हमारे पास डायरेक्शन क्या होती है, उससे पहले मैं कहता हूँ कि भाई हमारे पास करंट है वो हमारे पास कैसे प्रोड्यूस होता है। हमने बताया कि जब भी करंट प्रोड्यूस होगा तो हम कहेंगे कि भाई फ्लो ऑफ चार्ज से प्रोड्यूस होगा। अब मैं यूँ कह दूँ कि भाई हमारे पास ये कोई भी एक कंडक्टर है और कंडक्टर है तो मैंने कह दिया है कि इसको किसी बैटरी के साथ नहीं कनेक्ट किया, तो हम कहेंगे कि इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स है and they are moving in random direction. तो इस केस के अंदर हमने कह दिया कि करंट है वो हमारे पास क्या होगा, जीरो के बराबर होगा। ये कहता है कि भाई करंट है वो जब फ्लो करेगा, जब हम क्या कहेंगे कि भाई इसको हम कनेक्ट कर देंगे किसी बैटरी के साथ, और ये मैंने कह दिया कि भाई ये हमारे पास बैटरी आ गई। आगे बैटरी के बारे में डिस्कस करेंगे। बैटरी है इसका मैंने कह दिया कि भाई पोटेंशियल we है, तो मैं कहूँगा कि जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो तो हमारे पास इस साइड में आ गई, और जो पॉजिट्रॉन्स थे वो बोलो इस साइड में आ गए या नहीं। तो इसका मतलब ये हो गया कि इलेक्ट्रॉन्स की भी डायरेक्शन हो गई और पॉजिट्रॉन्स की भी डायरेक्शन हो गई। बट ये कहता है कि जो डायरेक्शन ऑफ करंट है it is given in the direction of positrons. Positrons की डायरेक्शन में हमारे पास ये करंट है वो फ्लो करेगा, that is हम कहेंगे कि इस साइड में फ्लो करेगा। अब बात आती है डायरेक्शन आ गई, डायरेक्शन आ गई तो इसका मतलब हमारे पास करंट है वो कैसी क्वांटिटी होनी चाहिए, वेक्टर क्वांटिटी होनी चाहिए। बट ये कहता है कि करंट है वो हमारे पास कैसी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी होगी। तो ये स्केलर क्वांटिटी हमारे पास क्यों होगी? अब देखो भाई, ये मैंने कह दिया कि ये हमारे पास कोई भी वायर है, इस वायर में से हमारे पास इधर करंट जा रहा है टू एम्पियर का और इधर से हमारे पास करंट आ रहा है फाइव एम्पियर के बराबर, और दोनों की दोनों वायर है एक दूसरे के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है। अगर इसको मैंने इस साइड में किसी वायर से कनेक्ट कर दिया तो बोलो हमारे पास करंट कितना बताओगे, सेवन एम्पियर। क्या आपने यहाँ पे vector law of addition follow किया? नहीं किया। Vector law of addition follow करते तो फाइव का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर अंडर the root इतना करंट आता। लेकिन अगर मैं यहीं यूँ कह दूँ कि डायरेक्शन ऑफ करंट मैंने ये कर दिया कि भाई इधर हमारे पास करंट दो एम्पियर आया और यहाँ से हमारे पास करंट आया फाइव एम्पियर, तो बोलो इस साइड में हमारे पास कितना करंट बताओगे आप, थ्री एम्पियर बताओगे। इसका मतलब ये हो गया कि डायरेक्शन है वो तो अपना रोल प्ले करती है, इम्पोर्टेंट रोल है, बट ये कहता है कि हमारे पास इस केस के अंदर हम ट्राइंगल लॉ का यूज नहीं करते, तो हम कहेंगे कि it is a scalar quantity. But ये कहता है कि एक अलग टाइप की क्वांटिटी होती है और उन क्वांटिटीज को हम नाम दे देते हैं कि भाई टेंसर क्वांटिटी। अगर स्केलर वेक्टर में इसे पूछे तो आप स्केलर बताओगे, लेकिन अगर टेंसर और कह दे तो आप क्या कहोगे कि भाई it is tensor quantity. Tensor quantities वो क्वांटिटीज होती हैं, these are those quantities जिसके अंदर हमारे पास मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है उन क्वांटिटीज को, but vector law of addition है वो फॉलो नहीं करते, तो उन क्वांटिटीज को हम कौन सी क्वांटिटी का नाम दे देते हैं, they are known as the tensor quantities. उनको हम नाम दे देंगे टेंसर क्वांटिटीज का नाम दे देंगे। अब बात आती है कि भाई फ्लो ऑफ करंट की बात आती है कि करंट है वो किसी वायर में से हमारे पास कैसे फ्लो करता है। मैंने अभी बताया कि भाई ये हमारे पास कोई भी कंडक्टर है, इस कंडक्टर के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स है और जब फ्री इलेक्ट्रॉन्स है तो रैंडमली मूव कर रहे हैं और उस केस में हमने बताया कि करंट है वो जीरो है। बट मैंने ये बताया कि जैसे हमने क्या कर दिया कि एक बैटरी कनेक्ट कर दी, मैं पहले इस बैटरी के बारे में डिस्कस करता हूँ। बैटरी है ये हमारे पास क्या होती है कि भाई ये प्रोवाइड करती है एनर्जी। बैटरी हमेशा हम कहेंगे कि भाई इट प्रोवाइड्स द एनर्जी. दो टर्मिनल होते हैं, ये पॉजिटिव टर्मिनल कह देते हैं, ये हम नेगेटिव टर्मिनल कह देते हैं। और बैटरी वैसे हमारे पास केमिस्ट्री में पढ़ते हैं कि भाई हमारे पास लेगलेंचे सेल होती है और एवेलेंचे सेल होती है और इसके अंदर केमिकल रिएक्शंस होती हैं। और जैसे सी यू एस सी फोर हम डाल दे, एस ओ फोर डाल देते हैं तो C U plus two, S O four minus two ions वो हमारे पास मूव करते हैं। तो वो सारा का सारा हम बैटरी उसके अंदर पढ़ते हैं, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ते हैं। अब हमने कह दिया कि ये जो पॉजिटिव टर्मिनल है ना, इसका जो पोटेंशियल है वो हायर पोटेंशियल है और इसका पोटेंशियल हमारे पास क्या है, आपके पास लोअर पोटेंशियल है। That is मैं कहूँगा कि इस कंडक्टर के इन एंड्स के बीच में बोलो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया या नहीं। और अगर कंडक्टर की लेंथ एल है, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया तो बोलो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो हमारे पास सेटअप होगा और ये हमारे पास होगा higher potential to lower potential. Its direction is from higher potential to lower potential.
अब मैं बात करता हूँ इसके अंदर करंट के फ्लो की। भाई यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन्स थे इन पे नेगेटिव चार्ज था, ये इधर आ गई, और जो प्रोटॉन्स है, पॉजिट्रॉन्स हैं, वो हमारे पास इस साइड में आ गई। अब अगर मैं यूँ कह दूँ कि यहाँ से हमारे पास एक चार्ज कैरियर फ्लो किया, तो बोलो इस पॉइंट पे इसके पास एनर्जी है वो ईवी के बराबर है, और ये मैंने मान लिया जीरो पोटेंशियल, तो यहाँ पे कितना पोटेंशियल होगा, जीरो पोटेंशियल। बोलो यहाँ पे कितनी एनर्जी है, जीरो। अब मैं कहूँगा कि इलेक्ट्रॉन यहाँ से आएगा बैटरी के पास और एनर्जी लेगा, और जैसे एनर्जी लेगा तो इस पॉइंट पे पहुँच गया, इस पॉइंट पे पहुँच गया तो इसके पास टोटल एनर्जी कितनी हुई, E V. And this process will continue. और जो कंडक्टर है वो हम कह सकते हैं हमारा बल्ब है, इलेक्ट्रिक फैन है, और जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं वो सारे के सारे हमारे पास इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज होंगे। और मैं कहूँगा कि इलेक्ट्रॉन करंट कैरियर का काम कर रहे हैं। कैरियर का जैसे हम कहते हैं कि इलेक्ट्रॉन तो हमारे पास ट्रक है, यहाँ से आया, खाली ट्रक आया, एनर्जी ली और बोलो यहाँ पे चला गया, फिर दोबारा से खाली हुआ, फिर आया। एंड ये प्रोसेस है, ये हमारे पास क्या रहेगा, कंटिन्यू रहेगा। That is हम कहेंगे कि भाई बैटरी है ये हमारे पास क्या करते हैं भाई, it provides the energy. Battery है वो एनर्जी प्रोवाइड करेगी। एंड ये कहता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं they act as the current carriers, current carriers की तरह ट्रीट करेंगे। आगे हमने एक बात और पढ़ी थी कि भाई अगर हमारे पास कोई भी आइसोलेटेड कंडक्टर ले लिया, और हमने तो ये कहा था कि आइसोलेटेड कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है आपके पास, जीरो के बराबर होता है। बट ये कहता है यहाँ तो इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई हुआ, जो आइसोलेटेड कंडक्टर था वो हमारे पास क्लोज लूप नहीं बना रहा था, कहीं पे बैटरी के साथ कनेक्ट नहीं हुआ था, लेकिन ये कैसा लूप बना रहा है, क्लोज लूप बनाता है। देयरफॉर हम कहेंगे कि भाई यहाँ पे हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड होगा।